साप को बताएंगे कि साप के केचली उतारने से जुड़े कुछ रोच अक्तत हिंदु धर्म में साप को एक दैबिय प्राणी ही माना जाता है यही कारणे कि साप के कई प्राचिन मंदिर हमारे देश में मोजूते हैं प्रतिवर्स नाग पंच में कि अफसर पर सभी नाग मंदिरों में श्रदालों के भीर उमड़ती है वोई घर घर में नाग के पूजा की जाती है साप पे से जुड़ी कई किवदंतिया भी हमारे सामाज में व्याबत है तो सदियों से साप कई कारणों से मनुष्यों के आकर्शन का केंदर बना हुआ है साप के केचली उतारना भी इन कारणों में से एक है आई हमको बता रहे हैं कि साम दोरे किछली उतारने से कुछ रोचक और अनसुनी बात है पर तेक रिड़ दानी प्राणियों में तोचा के उपरी परत समय ये समय पर मृत्त हो जाती है कता हैं कि व्रिद्धिव अभिकास के साथ साथ इस मृत्त तोचा का अस्थान नई तोचा ले लेती है इसी परकार एक निश्यत समय अंद्राल के बाद साम भी अपनी बाहरी तोचा की पूरी परत उतार देता है इसे ही केछली उतारना कहते है अभी धार्मी कत्हों के अनुसार साम का केचली उतारना द्यागिय स्वरूप का सूचक होकर उसके रूप परिवर्टन कर लेने इस मन्दी क्रियाओं के एक अवश्यक अंद्र माना जाता है कि केचली उतारकर साम की उम्र बढ़ जाती है और अमर्ता प्राप्त कर जनम मरण के चकर से छूँड जाते हैं एक है कि साप की तवच्चा सोहविक रूप से सूखी और खुश्क होकर जल रोधी आपरण मतलब वाटरप्रूफ जल रोधी आपरण वाली होती है और उसकी प्रजाती के अंसार चिकनी या कृदुरी हो सकती है अपनी तवच्चा में किसी परकार की खराबी या नुकसान एक साप को जल दी केच्चुड उतारने के लिए बात दे करता है और किसी एकांद स्थान पर चला जाता है। इस से मैं लिम्फेटिक नामक दर्ब के गारण साप की आँखे दुदिया सफेद होकर अपारदर्शक हो जाती है। इस अवस्था में ये भोजन भी नहीं कर सकते हैं। केचली उतारने से 24 गंटा पहले साप की आँखों पर जमा लिम्फेटिक दर्ब और शूशित हो जाता है। और आखे साप होने से वह ठीक से देख पाता है। केचली उतारने के बाद प्राप्त नीत होचा चिक्नी और चमक दार भीती है। इसलिए से में साप बहुत ही जुस्त और आकरसक दिखाई पड़ता है। फिर साप का केचली उतारने का तरीका बहुत कष्टदाई होता है। सबसे पहले साप अपनी जबलों पर से केचली उतारता है। क्योंकि यहां केचली सबसे अधिक धीनी होती है। शुरुआत में साप अपने जबलों को किसी खुदुरी सता पर अगड़ता है। ताकि उसमें चीर आ जाए। अलग हुए भाब को साप पेड़ की ढूट, काटो, पत्त्रों की बीची खाली अस्तान में बसाता है। और अपने बदन को सिकोड कर धीरे धीरे का सकता है। अपनी पुरानी तुच्चा को बदलते समय साप बहुत ही बेचैन और परिशानी का अनुप करता है। साप दौरच छुड़ी के केचली की साहता से सम्मधित साप की पहचान की जा सकती। यह साप की हूँ बहु प्रती तो नहीं होती। लेकिर साप की तुचा पर पड़े शलकों की आक्रिती इनसे सत्प्रिश्चत मिलती है। कोई साप अपने जीवन काल में कितनी बार केचली उतारेगा। इस सवाल का कई बातों पर निर्वर करता है। जीसे शाप क यूंग, सहिथ, प्राकिर्टिक आवास, ताब्धान और अधरता है। समाने तब धामन साप एक साल में तीन-चार बार केचली उताबता है। केचली पर साप करनंग महीं आपता क्योंकि रंगों का निर्वान करने वाले पिगमिन कोशिका साप के साथ ही चुदी आती है जैन्यवाद